corona vaccine से जुड़े हुए चार अपडेट्स आपके साथ ये वीडियो में शेयर करने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा ज़रूर से देखें। नए हो तो कर दो चैनल को सब्सक्राइब और उसी के साथ कर दो बेल आइकन को क्लिक, ताकि आप कोई भी अपडेट को मिस ना करो। आज के जो बड़ा अपडेट है ना, उस पर हम बात करने वाले कि क्या फाइज़र की VACCINE इंडिया में आएगी या नहीं। तो फोर्थ अपडेट जो है वो मिस मत करना, वीडियो को पूरा ज़रूर से देखना। पहले अपडेट की बात करते हैं तो जाइडस से जुड़ा हुआ है। जाइडस को जो है फेज़ थ्री के ट्रायल्स परफॉर्म करने के लिए नो क्लियरेंस ड्यू मिल चुका है डीसीजीआई से, ड्रग कंट्रोल जनरल इंडिया से। अब वो तीस हज़ार लोगों पे ट्रायल्स जो है वो परफॉर्म करेगा। इसे तकरीबन थ्री टू फोर मंथ्स मेरे हिसाब से लग सकते हैं। और मुझे पर्सनली VACCINE से लाइक अच्छी VACCINE डेफिनेटली होगी, लेकिन ये डीएनए बेस्ड VACCINE है तो इसे अप्रूवल मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो कब मिलेगा, ये मुझे थोड़ा सा जो है वो ऐसा लग रहा है कि डिले हो सकता है, क्योंकि डीएनए बेस्ड VACCINE अब तक दुनिया में कोई भी जो है वो अप्रूव्ड नहीं हुई है। आगे बढ़ते सेकंड अपडेट के ऊपर, तो जो जुड़ा हुआ है third phase of corona vaccination के साथ, तो यहाँ पे corona vaccine का थर्ड फेज़ जो है वो मार्च से स्टार्ट हो जाएगा। तो मतलब ये काफ़ी अच्छी स्ट्रेटजी मुझे गवर्नमेंट की लगी है कि जनवरी के अंदर जो है वो उन्होंने हेल्थ CARE वर्कर्स को VACCINE देना स्टार्ट कर दिया, एक ही महीने में शिफ्ट करके फरवरी में फ्रंटलाइन वर्कर्स, और अब जो है मार्च का महीना जब तक आएगा तब तक वो जो है वो हाई रिस्क पेशेंट फिफ्टी एज के जो लोग हैं उसे भी VACCINE देना स्टार्ट कर देंगे, जो काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पे इमेज एक रह गई है, यहाँ पे दोनों सेम इमेज आ गई है। यहाँ पे बेसिकली जो थर्ड अपडेट है उस पर हम बात करने वाले थे कि जो हेल्थ CARE वर्कर्स है क्या उन्हें सेकंड डोज लगेगा, तो हाँ वो थर्टीन फेब से जो है वो लगना स्टार्ट हो जाएगा, वो कंफर्म है। यहाँ पे ये चीज़ कंफर्म क्यों हो रही है, क्योंकि जो फ्रंटलाइन वर्कर्स है उनको भी एग्जैक्ट टाइम से VACCINE लगना स्टार्ट हो गया। अगर मैं बात करूँ टाइम की तो थोड़ा जल्दी ही हो गया था, क्योंकि डिक्लेयर हुआ था फर्स्ट वीक ऑफ फेब में, एंड मेरा एक भाई जो है वो पुलिस फोर्स में है, उसे थर्टी फर्स्ट जन को ही डोज लग गया था। मतलब काफ़ी स्पीड से काम जो है ना इस मामले में हो रहा है। लास्ट अपडेट पे बात करते हैं कि फाइज़र क्या है, उसकी VACCINE अब इंडिया में नहीं आएगी। तो बेसिकली जो है फाइज़र एक ऐसी कंपनी थी जिसने दिसंबर में सबसे पहले it becomes first company in India to apply for emergency approval, पहली सबसे पहली कंपनी थी। अगर आप जीके के क्वेश्चन में याद रखना चाहते हो कि सबसे पहली VACCINE कौन सी थी जिसने इमरजेंसी अप्रूवल के लिए अप्लाई किया था, तो वो VACCINE का नाम है फाइज़र। फाइज़र ने अप्लाई किया था। अब फाइज़र ने अप्लाई किया, उसके बाद कुछ भी नहीं हुआ, दिसंबर में कुछ नहीं हुआ, जान में कुछ नहीं हुआ, लेकिन फरवरी में फाइनली जो है थर्ड फेब्रुआरी को फाइ-, जो फाइज़र की टीम है उन्होंने सब्जेक्ट एक्सपर्ट कमेटी सेक के साथ मीटिंग की थी। उसमें सेक ने फाइज़र से कुछ डॉक्यूमेंट्स मांगे थे, कुछ एविडेंस मांगे थे जो फाइज़र जो है वो नहीं दे पाई। तो इसीलिए फाइज़र ने जो है उन्होंने जो इमरजेंसी अप्रूवल की रिक्वेस्ट दी थी दिसंबर में उसे वापस ले लिया है और उन्होंने कहा है कि हम वापस से करेंगे, लेकिन जब हमारे पास सफिशिएंट एविडेंस होगी जो सेक को इम्प्रेस कर पाए तब जाके हम फिर से अप्लाई करेंगे। तो ऐसा नहीं है कि फाइज़र के डोर्स हमेशा के लिए इंडिया में जो है वो बंद हो चुके हैं, टेम्पररी क्लोज हुए हैं। जैसे उनके पास एविडेंस आएंगे वो फिर से वापस आएंगे, फिर से अप्लाई करेंगे और फिर से शायद से उसे अप्रूवल जो है वो मिल सकता है। तो ऐसा नहीं है कि VACCINE इंडिया में नहीं आएगी, टेम्पररी उसके डोर्स जो है वो क्लोज हो चुके, क्योंकि जो रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट दी थी उन्होंने इमरजेंसी अप्रूवल की वो वापस ले ली गई है। आशा रखता हूँ ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। आया है वीडियो को यहाँ पे तो लाइक करो, पूरा वीडियो देखा है तो लाइक का बटन तो बनता है। नए हो ये वीडियो को शेयर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आप कोई भी अपडेट जो है वो मिस ना करो। अगले वीडियो में आप सबसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।